आइसलाम अलेकुम गाईज मैं हुसेना आज हम अंडे से मास्क त्यार करेंगे जी हाँ फेस मास्क बनाएंगे अंडा खाने के तो बहुत से फायदे हैं और हम कभी अंडे का ओमलेट खाते हैं कभी एग फ्राई और बहुत सी रेसिपीज हैं जिसमें हम अंडा इस्तमाल करते हैं जो के हमारी सहत के लिए बहुत ही अच्छा है आज हम एग मास्क बनाएंगे एक पूरा अंडा हम लेंगे अंडा हमारी स्किन को टाइट और वाइट बनाता है इसी तरह इसमें हम चावल का आटा अट करेंगे जी तो चावल का आटा बनाना कोई मुश्किल नहीं आप एक मुठी चावल लें उसे ब्लैंडर में ब्लैंड करें अच्छी तरह से उसके बाद आप स्टेनर से स्टेन कर लें बारी काटा जो नीचे आजाएगा उससे आपने मास्क के लिए इस्तमाल करना है तो जी मास्क के लिए आप लेंगे दो चमच चावल का आटा इसके हलका सा गरम करें तो वो मैल्ट हो जाएगा जी हाँ कोकोना टोयल हम लेंगे एक चमच इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो इस तरह का मिक्सचर त्यार हो जाएगा जो के बहुत ही स्मूथ होता है इसे हम अपने फेस पे अपलाई करेंगे फेस पे हम नीचे से उपर की तरफ मास्क अपलाई करेंगे जब भी कोई मास्क आप अपनी स्किन पे अपलाई करते हैं तो उसके बाद कोशिश करें कि आप बिल्कुल नहीं बोलें ये मास्क तकरीबन 15 से 20 मिनट तक आप लगा सकते हैं जब ये ड्राइ हो जाए तो आप फेस वाश कर लें जी हा आप कोशिश करें कि फेस को ठंडे पानी से वाश करें फेस को कभी भी गरम पानी से वाश नहीं करना चाहिए तो ठंडे पानी से फेस वाश करें और फिर देखें आपकी स्किन ना सिरफ हुपसूरत, टाइट और वाइट होगी बलकि आपकी स्किन इस तरह की क्लोइंग हो कि बगएर मेकप के ही आप बहुत हुपसूरत लगेंगे जी हाँ आपकी स्किन बहुत हुपसूरत और चमकदार नजर आएगी और टाइट बगएर मेकप के ही हुपसूरती होगी तो यहाँ पे हमने इस बारे में सारा आपको बता दिया है कि क्या क्या चीज़ें शामिल होनी है और किस तरह से ये मास्क आपने लगाना है और मास्क के बाद की हुपसूर्ती आप जरूर चेक कीजिएगा तो गाइज अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो लाइक और शेयर करें थैंक यू अलाहाफीज